आज हम ट्राइजमनल नियुराजिया के बारे में जानकारी साजा करेंगे ट्राइजमनल नर्व जो होती है वो चेहरे पे सप्लाई करती है और कई बारी यह नर्व जब श्रति ग्रस्त या उतेजित हो जाती है तो चेहरे पे शॉक लैक संसेशन देने लगती है और जब यह शॉक लैक संसेशन होते हैं तो पेशेंट को बहुत सिवियर पेन होता है तो इसमें मुख्य कारण जैसे कि shaving करने पर pracy, या कोई थंडी चीज लगने पर कई बारी बात करने से भी ये nerf के symptoms आने लगते हैं इसमें जो मुख्य कारण होता है एक खून की नस जो ये trigeminal nerve के बहुत pass से गुजरने लगते हैं तो उसकी वज़े से symptoms आते हैं rare causes में tumor, artovenous malformation या कोई चोट लगने की वज़े से भी ये symptoms आते हैं normally इसमें treatment हम medicines से देना शुरू करते हैं medicines से जादा ता मरीर respond करते हैं कई patients जो नहीं respond करते हैं उनके में radio frequency ablation या एक सुई द्वारा उस nerve का इलाज किया जाता है rare cases में जहां पे वो खून की नस उसके बहुत nerve के बहुत पास है या जहां पे radio frequency ablation फेल हुआ है तो वहां पे operation द्वारा इसको दोनों नस और नर्व और खून की नस को के बीच में एक barrier या एक दिवार बना दी जाती है ताकि वो symptoms खतम हो जाएं any patient who has symptoms of trigeminal neuralgia should definitely consider consulting us at Center for Brain and Spine Dwarka for information and further management of trigeminal neuralgia thank you